रामरम जी भाई सबने तो कैसे हैं आप लोग? ऐसे मैं बड़ा सक्त लोड़ा हूँ लेकिन यहां में पिगल गया तो मेरे प्यारे दोस्तों स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे कैसे हैं आप सब? बहुत दिनों से आपके हालचाल नहीं ले पाई हूँ गाईस व्लॉग थोड़ा लेट अपलोड कर रही हूँ आज आपको पता ही है कि PTM है मेरे तरफ से आप सभी को बहुत सारी best wishes आने वाली life के लिए आपके future के लिए और I wish आप सभी हमेशा खुश रहें जो कि मैं अपनी हर वीडियो में कहती हूँ सभी को मेरे तरफ से बहुत सारी blessings जितने भी aspirants हैं जितने भी बच्चे हैं जो अपने exam दे रहे हैं अच्छे नमबर से आज़ाब सभी लोग पास हो जाओ और मेरे लिए सबसे खुशे की बात यही होगी कि मेरे परहाए हुए बच्चे अच्छे अच्छे माक से पास होगी तो मुझे बहुत बेहत खुशी होगी तो यहां मैं रडी हो रही थी मैं पहुँच गई विद्याले विद्याले प्रांगण में आकर के मैंने देखा कि अभी यहां पे कोई भी नहीं आया था यह रही वरुना मैम और हम और वरुना यहां पे अपने टेबल चियर अरेंज कराने लगी और प्रॉपर सारी साफ सफाई करके हम लोग यहां बैठे और सारे रिजल जो है डिस्ट्रिब्यूट किये यह फर्स रैंक होल्डर की ट्रॉफी मेरे पास रखी थी तो गाईज मैं घर आ गई आप मेरी शकल देख के अंदाजा लगा ही सकते हैं कि मैं कितना ठक चुकी हूँ आपने मेरा रिपोर्ट कार्ड वाला व्लॉग भी देखा होगा तो आप समझ सकते हो लोग कहते हैं टीचर की जॉब सबसे अच्छी होती है और कोई काम नहीं गरना होता सुबह जाओ शाम को घर आ जाओ यह सारी चीज़े एक टीचर ही समझ सकती है तो यहाँ पर मेरे पास कुछ बोलने के लिए था नहीं तो मैंने ऐसी चोटे चोटे क्लिप बना ली रात हो गई उसके बाद यहाँ अलू बैंगन की सबजी और आटा गुन्दा रखा हुआ था और यहाँ पर दाल बनी थी और वटा फट से मैंने रोटी बनाई रोटी बनाने के बाद यहाँ मैंने रोटी खाई और इसी के साथ आज का दिन हुआ खतम मिलते हैं नेक्स फ्लॉग में तब तक के लिए आप सभी अपना ध्यान रखना अपने घरों में मिलना घरों से घूमना मत यहाँ महाँ पता चले आप घूम रहे हो टहल रहे हो एक्जाम्स कतम होगे तो आप फ्री होगे बिल्कुल भी ऐसा कोई नहीं करेगा यहाँ पर खाना खाने के बाद मैं चलीगी मम्मी के साथ आइस क्रीम ले ले अपने के बाद